क्या आपका मीठा खाने का मन करता है, आपको sugar cravings होती है, या फिर कभी-कभी आपका कुछ नमकीन, spicy या फिर कभी कुछ fried खाने का दिल करता है, तो ऐसा नहीं है कि हर बार food cravings का यही मतलब हो कि हम वो चीज शुरू से बच्पन से खाने में लाइक करते हैं, कभी-कभी कुछ cases में जो हमारी cravings होती है, वो हमारी body में indicate करती है nutritional deficiencies को, हमारी body में जब कुछ पोशक तत्वों की कमी हो जाती है, उस वजए से हमें उन चीजों की craving होनी शुरू हो जाती है, हलो मैं हूँ Dr. Anupam और आज मैं बात करने वाली हूँ, relationship between food cravings and your nutritional deficiencies, क्या कुछ पोशक तत्वों क कमी से हमें कुछ खाने पीने की चीजों की craving होनी शुरू हो सकती है, आज हम इसके बारे में बात करेंगे, हमारी body में जो अलग-अलग systems हैं, उनके तार एक दूसरे से जुड़े होते हैं, जब भी किसी एक system में खराबी आती है, तो दूसरा system हमें उसके बारे में संकेव द जिससे की हमें पता चलता है कि कुछ कमी है जो हम अपने खाने पीने में पूरी करें ताकि हमें craving भी ना हो और बाद में जाके कोई हमें विमारियों का सामना भी ना करना पड़े, तो सबसे पहले छोटी-छोटी संकेत कैसे होते हैं, कुछ लोगों को बहुत तकावट रहत तो हमें तब पानी पीना चाहिए, तो ऐसे ही कुछ तत्व है जिनकी कमी होने से हमें cravings होने लगती है, हमें कुछ खाने पीने का दिल करने लगता है, तो अगर हम अपनी body के in science को सुनेंगे, समझेंगे, तो हम cravings को भी रोक सकते हैं और बहुत सारी nutritional deficiencies को भी रोक सकते हैं और आने वाली बिमारियों से भी अच्छी तरीके से लड़ सकते हैं, तो अब हम बात करेंगे ऐसे cravings के बारे में जो हमें होती है, जब हमारी body में nutritional deficiencies होती है, सबसे पहले कुछ लोग होते हैं, उनको चॉकलेट खाने की बड़ी craving रहती है, ऐसा नहीं है कि उनको बहुत प मेगनेशियम की कमी को पूरा करने के लिए हमें अपनी डाइट में nuts, seeds, green vegetables और बहुत साए fruits का सेवन बढ़ा देना चाहिए, जिससे कि हमारी मेगनेशियम की कमी पूरी हो जाए और हमें chocolate cravings ना हो, इसके बाद आती है मीठा खाने की तलब, बहुत सारे लोगों को तलब मिले तो उनके हाथ-पाउं का अपने शुरू हो जाते हैं या फिर उनको पसीना आना शुरू हो जाता है, तो sugar cravings किस चीज को indicate करती है, sugar cravings हमें होती है, जब हमारी बॉड़ी में chromium, carbon, phosphorus, sulfur या फिर triftofan की deficiency हो जाती है, तो इन deficiencies को पूरा करने के लिए हमें बहुत सारे fruits, chicken या फिर जो lean meats होते हैं, या फिर green vegetables, या फिर whole grains, या फिर हम ले सकते हैं, जो berries होती है, vitamin C rich foods होते हैं, उनका सेवन बढ़ा देना चाहिए, या फिर कुछ seeds हम ले सकते हैं, nuts ले सकते हैं, या फिर raisins का सेवन, जो की होती है, kish-mish, उसका सेवन करने से ये सारे जो minerals हैं हमारी बॉड़ी में कम हो चुके हैं, उनकी कमी पूरी हो सकती है, और हमें sugar craving से राहत मिल सकती है, और next craving है, कुछ लोगों को bread, pasta, pizza, या फिर कुछ और carbohydrate rich foods खाने की तलब लगती है, तो ऐसे मामले में किस चीज की कमी होती है हमारी बॉड़ी में nitrogen की, और nitrogen की कमी को पूरा करने के हमें हमें क्या लेना है, high protein foods लेने है, high protein जैसे की meat है, या फिर fatty fish है, nuts, seeds है, या फिर chia seeds का सेवन हम अपनी डाइट में कर सकते हैं, ताकि हमें bread, या pasta, pizza की craving ना हो, उसके बाद आता है, oily या fried food, कुछ लोगों को बहुत तलब लगी रहती है कि हम कुछ oily खाले या कुछ fried foods खा या फिर जो भी milk products, dairy products है, या फिर रागी है, या फिर sesame याने की तिल के बीज है, इन सब चीजों में calcium बहुत अच्छी मात्रा में पाया जाता है, green leafy vegetables में बहुत अच्छा calcium होता है, तो अगर हम calcium की कमी पूरी कर लेंगे, तो हमें oily food खाने की craving भी नहीं होगी, next हमारा आता है salt craving, कुछ लोगों को नमक बहुत खाने की craving होती है, तो ऐसे में हमारी body में chloride या silicone की कमी होती है, तो इसको पूरा करने के लिए हमें fatty fish या फिर कुछ nuts जैसे की काजू है, या फिर कुछ seeds है, flax seeds, chia seeds, sunflower, pumpkin seeds, ऐसे seeds का हम सेवन करेंगे, तो हमारी ये जो salt की craving है, वो कम हो जाएगी, कुछ लोगों को एक craving होती है, ice की, उनको बरफ खाने का बहुत मन करता है, तो ice craving क्यों होती है, जब हमारी body में iron की कमी हो जाती है, iron किस चीज़ों में होता है, green leafy vegetables में होता है, या फिर fish में, chicken में, या फिर black berries में, raisins में, beetroot, अनार, ऐसे food अगर हम तो हमारी body जो है, वो एक computer system से कम नहीं है, तो हमें उनके संकेतों को सुनना है, जो भी हमारी body कह रही है, वो ऐसे ही नहीं कह रही है, तो उसका कुछ ना कुछ hidden meaning होता है, अगर हम ध्यान देंगे अपनी health पे, हमारी body के जो हमें signs मिल रहे हैं, signals मिल रहे हैं, तो हमें deficiencies हों हमारी हों से हम अपने आपको बचा सकेंगे, तो अगर हम इन जनरल बात करें कि डेफिशेंसी से बचने के लिए हमें कैसी डाइट होनी चाहिए, तो हमारी डाइट रिच होनी चाहिए, whole grains से, fruits से, vegetables से, और कुछ healthy fats in the form of nuts और seeds हमें लेने चाहिए, और हमें अच्छी नीम ल और भी refined foods है, bakery foods है, या जो भी बाहर का junk food है, उन सब चीजों से हम दूर रहेंगे, तो हमें nutritional deficiencies नहीं होंगी, तो हमेशा अपनी body के science को सुनिए, जिससे कि आप हमेशा स्वस्त रह सकें, healthy रह सकें, और हस्ते मुस्कुराते रह सकें, और देखते रहिए the black art studios.